नमस्कार विद्यार्थियों, आज अपन लंबे समय से आपके लिए ये रसायन शास्त्र का जो पेपर सॉल्यूशन है वो लेके आए हैं। काफ़ी टाइम से आपके कानाराम जी सर आपको टेंथ की वगैरह साइंस पेपर सॉल्यूशन काफ़ी अच्छी मेहनत करा रहे हैं चैनल पर। तो मुझे भी लगा आज साइंस केमिस्ट्री का पेपर है तो चलो बच्चों से थोड़ी बात भी हो जाएगी और अपन बच्चों को सॉल्यूशन भी बता देते हैं। काफ़ी इजी पेपर था, बिल्कुल अर्धवार्षिक का जो अपना जो पेपर है बहुत ही ईजी और बिल्कुल सिंपल सा पेपर था। जो भी कराया हो I think एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं गया होगा। जैसे कि आपको पता है पैटर्न का पेपर चेंज हो गया है आपका, जिसमें से आपको जो खंड ए है, जो आपका सेक्शन ए, उसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, सिंपल से सीधा सीधा क्वेश्चन की बात करूंगा मैं, ज़्यादा समय नहीं लूँगा यहाँ पे। एक्सप्लेनेशन आपको बहुत अच्छे से मिला है क्लास में, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको पता है ये एफसीसी की बात कर रहा है, फेस सेंटर्ड क्यूब की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली आपने निकाला होगा। इसका आंसर जो है वो वैसे स है, आंसर क्या होगा, स ऑप्शन, यानी कि चार यहाँ पे इसके आ, इसके कॉन्स्टिट्यूटिव पार्टिकल चार होंगे यहाँ पे, ठीक है। Then second question है कि आ, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया जिसकी अर्धायु काल 69, ये यहाँ पे कुछ लिख रखा है। आपको पता है जब आप इसका के वन के केस में अर्धायु काल निकालते हो तो ये point six nine three upon आपका ये टी टू जो होगा, तो आप इसका आपको भाग दोगे आप इसका अर्धायु काल का, तो I think इसका जो आंसर आएगा वो मेरे हिसाब से इसका आपका जो ए ऑप्शन है और द ऑप्शन है दोनों सेम ही, आप कुछ भी करो आंसर सही होगा, ठीक है। Then आप थर्ड की बात करोगे, थर्ड क्वेश्चन के लिए किसी आयन में सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित अवस्था में हैं, तो इसमें तो ज़्यादा सोचने की बात ही नहीं है। कॉपर प्लस आयन है, डी टेन है, तो कंप्लीट है, कंप्लीट पेयरिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित आयनों में से किसका चुंबकीय आघूर्ण का मान सर्वाधिक होगा, तो जाहिर सी बात है जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होगी उसी का मान सर्वाधिक होगा। तो हमें यहाँ पे तो सोचना ही नहीं है, यहाँ तो जीरो है। इसके पास बात करेंगे टाइटेनियम, तो यहाँ पे एक होता है ना, एक अयुग्मित है। जबकि आयरन की बात करेंगे आप, आयरन के केस में आपको पता है एफ ई प्लस टू है, तो यहाँ पे आपके फोर अनपेड इलेक्ट्रॉन है, जबकि क्रोमियम में आपके पास तीन ही मिलेंगे, तो आंसर आपका बी ही हो जाएगा, ठीक है। Then अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन, निम्न में से किसका द्विध्रुव आघूर्ण ज़्यादा है। ऑब्वियसली इसमें भी आपको किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, इसका भी ए ऑप्शन ही उचित रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसका तो ज़ीरो है, है ना। इसका आपको पता है जो डायपोल मोमेंट है वो आपका 1.09 कुछ डिवाइड होगा, जबकि इसका 1.59 के समथिंग है इसका आंसर, तो इसका आंसर भी आपका ए ही होगा। शॉर्ट टाइप के क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं जो आपके सिक्स से फोर्टीन क्वेश्चन तक हैं। मोल अंश याद करने का सूत्र पूछा है, कोई दिक्कत नहीं है, जिसका भी आपको मोल अंश निकालना है, हमें पता है आप ए का मोल अंश निकालो तो पता है ए के मोलों की संख्या और नीचे जो आएगी वो ए के मोलों की संख्या प्लस बी के मोलों की संख्या। हमें पता है किसी भी विलयन में कितने भी अवयव क्यों ना हो उन सभी के मोलों मोल अंश यानी कि जो मोल अंश होगा वो एक इक्वल होता है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सिंपल सा फॉर्मूला था। Then अब सेवन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आदर्श विलयन के कोई भी दो उदाहरण दे दो।
अरे आदर्श विलयन में क्या है, यहाँ पे कोई भी प्रकार का आयतन परिवर्तन या एंथैल्पी चेंज या किसी भी प्रकार की कोई परिवर्तन नहीं होता, ना धनात्मक ना ऋणात्मक, है ना। तो राउले का नियम जो आदर्श विलयन है उसमें आप कुछ भी दे सकते हो, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन का दे सकते हो, है ना, आपका क्लोरो ब्यूटाइल क्लोराइड का दे सकते हो, तो ब्रोमाइड क्लोराइड का दे सकते हो, है ना, टोलुइन का दे सकते हो, फिर मतलब कुछ भी ऐसे सिंपल जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। मैं खूब सारे एग्जाम्पल कराए, ठीक है, दो दो आपकी इच्छा से जो भी अच्छा लगे। शून्य वह प्रथम कोटि के विक्रय हेतु नियतांक की पूछ रहा है, तो शून्य के लिए तो आपको पता है, शून्य के लिए तो आपको करना क्या पड़ेगा, शून्य के लिए तो आपको <coughs> मोल लेना पड़ेगा, लीटर इन्वर्स करना पड़ेगा एंड सेकंड इन्वर्स करना पड़ेगा। जबकि आपको पता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको ओनली सेकंड इन्वर्स करना पड़ेगा, फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या करना पड़ेगा, ओनली सेकंड इन्वर्स करना पड़ेगा। ये इसके लिए वेग नियतांक की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है, सेकंड इन्वर्स करना पड़ेगा। नाइन क्वेश्चन है, जलीय विलयन में द्विसंयोजी आयन के लिए चुंबकीय आघूर्ण की गणना करिए यदि इसका परमाणु क्रमांक 25 है। तो जाहिर सी बात है सबको पता है परमाणु क्रमांक 25 किसका होता है, हमारी नज़र में एम एन का होता है। और द्विसंयोजी यानी कि प्लस टू की बात कर रहा है तो हमें पता है इसके डी फाइव है, डी फाइव के लिए इसके चुंबकीय आघूर्ण की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव पॉइंट नाइन टू के आसपास इसकी बोरोमैग्नेटो इकाई आ जाएगी, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की बात कर ले। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दसवां नंबर का, दो उभयदंती लिगेंडों के बारे में लिखो। तो दो उभयदंतुक लिगेंड आप कोई से भी ले सकते हो, जैसे कि आपके पास ऑक्सिल्टो है, है ना, ग्लाइसिनेटो है, आपके पास ई एन है, एक्स वाई जेड आप कुछ भी लिख सकते हो, दो हैं, खूब हैं, ऐसे लिख सकते हो आप, है ना, उभयदंतुक लिगेंड, ठीक है। अच्छा ये तो सॉरी बायदंतुक लिगेंड हो गए, बायदंतुक लिगेंड हो गए, उभयदंतुक लिगेंड वो होंगे जैसे कि आपको पता है साइनाइड है आपका, जैसे सी एन है तो ये सी एन भी होता है और ये एन सी भी होता है, है ना। ऐसे ही आपका एन ओ टू भी होता है, ओ एन ओ भी होता है, ठीक है ना। ये सॉरी उभयदंतुक था, मैंने आपको बायदंतुक बता दिया। उसके बाद यहाँ पे इसमें इसकी ऑक्सीकरण अवस्था पूछ रहा है, तो ये सी ओ नहीं है, पहली बात तो ये कोबाल्ट है, है ना, ये ऐसे लिखा जाएगा कोबाल्ट है। और कोबाल्ट की यहाँ पे ऑक्सीकरण अवस्था आपने निकाली होगी क्योंकि ई एन की तो जीरो है, तो कोबाल्ट यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था ही हो जाएगी। और समन्वय संख्या जाहिर सी बात है लिगेंड तीन है लेकिन बाइडेंटिक है, यानी कि आपके पास यहाँ समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी इसकी, छः हो जाएगी। सिंपल सा क्वेश्चन था। उसके बाद ये एलिल ब्रोमाइड व बेंजिल क्लोराइड, तो एलिल ब्रोमाइड और बेंजिल आप निकाल सकते हो, एलाइलिक ग्रुप और विनाइलिक ग्रुप होता है आपका पास, है ना। एलिल में क्या होता है आपका, ये ये आपका सी एच टू है, ये सी एच है और ये सी एच टू है, तो एलिल ब्रोमाइड में आपका यहाँ पे बी आर आ जाएगा, ठीक है ना। हमें पता है एलिल ग्रुप में क्या होता है, आपका ब्रोमाइड एस पी थ्री से जुड़ा है लेकिन एस पी थ्री उस एस पी टू कार्बन से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। ऐसे बेंजिल क्लोराइड की स्ट्रक्चर आपको पता है, हमने बेंजिल क्लोराइड के बारे में बात कर रखी है। ये देखो ये आपका बेंजीन है लेकिन यहाँ पे सी एच टू है, उसके बाद यहाँ सी एल है, डायरेक्ट बेंजीन से सी एल जुड़ जाएगा वो तो फिर आपका क्लोरोबेंजीन हो जाएगा ना। तो ये आपके पास सी एच टू यानी कि एस पी टू से जुड़ा हुआ है बेंजीन, ठीक है। तो ये बेंजीन क्लोराइड हो जाएगा आपका। इसका आईयूपीएसी नाम लिखना है, कोई इशू नहीं है, एस्टर है, एस्टर टाइप का आईयूपीएसी नाम कैसे लिखा जाता है, सबसे पहले आपको इथाइल आर ग्रुप को लिखना है, तो यहाँ पे सबसे पहले इथाइल लिखना है। इथाइल के बाद आपको क्या करना है, इथाइल के बाद यहाँ पे वन, इथाइल के बाद वन मेथिल है आपका, अच्छा सॉरी एस्टर नहीं है ये, एस्टर नहीं है, ये तो आपका सिंपल सा ईथर ही है। ईथर है तो आपको पता है सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन श्रृंखला का चयन करना है, तो लॉन्गेस्ट कार्बन श्रृंखला का चयन हो जाएगा वन टू और थ्री, वन टू और थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे टू एथॉक्सी प्रोपेन हो जाएगा, इसका नाम क्या हो जाएगा, टू एथॉक्सी प्रोपेन हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड बे का आंसर देख लो आप, बे में क्या है आपके पास, बे में आपके पास वन टू थ्री, तो यहाँ पे टू और ये five, two five dimethyl benzenol हो जाएगा, जिसका फिनोल भी कह सकते हो, ठीक है। सिंपल सा नाम था ये भी, इसमें कोई इशू नहीं है। देन समझाइए कि फिनोल एथेनॉल से अधिक अम्लीय होता है, जाहिर सी बात है बिल्कुल होगा, क्योंकि आपको पता है फिनोल के अंदर रेजोनेंस पाया जाता है, और तो यहाँ पे आपको पता है रेजोनेंस पाया जाएगा तो ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी, तो इलेक्ट्रॉनों का शिफ्ट हाइड्रोजन से ऑक्सीजन की ओर होगा, तो इजीली यहाँ से एच प्लस रिमूव होने की कंडीशन कैटेगरी हो जाती है, जबकि अल्कोहल में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं आपका सेक्शन सी, जो आपके पास 15 क्वेश्चन जो है, सरल घनीय जालक में संकुलन क्षमता ज्ञात कीजिए। अब ज्ञात करना है आपको, वो आपको बता रखा है फॉर्मूला, आपको पता है इसकी क्या आएगी, बावन पॉइंट जीरो एट कुछ ऐसे आती है, तो आप समथिंग निकाल दोगे। षटकोणीय क्रिस्टल तंत्र में अक्षीय कोणों के मान लिखिए, ये भी कराया हुआ है। अल्फा और बीटा आपका 90 डिग्री होगा एंड गामा जो है आपका 120 डिग्री होगा, ये आपको कराया हुआ है, कोई इशू नहीं है, इसको बिल्कुल ट्रिक के साथ कराया गया है, देख सकते हो आप ना। अच्छा, एन और पी के अर्धचालक बनाने में सिलिकॉन में क्रम से कौन से तत्व मिलाए जाते हैं? अगर आप सिलिकॉन की बात कर रहे हो, सिलिकॉन आपका पता है चार संयोजी परमाणु रखता है, एन बनाना है मतलब एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन रखना है, तो आपको 15 वर्ग की मिलानी है, यानी कि सिलिकॉन में अगर आप फास्फोरस मिला देते हो तो वो एन टाइप का अर्धचालक बन जाएगा, और उसी सिलिकॉन में अगर आप इधर से आपका गैलियम वगैरह मिला देते हो तो वो पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। कोई इशू नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। फ्रेंकल त्रुटि कब उत्पन्न होती है हमें पता है, हमने पढ़ रखी है शॉटकी और फ्रेंकल। फ्रेंकल में क्या होता है, एक एक टाइम आपका वहाँ जाके स्पेस के बीच में शिफ्ट हो जाता है। फ्रेंकल त्रुटि दोनों समझाई गई आपको। उसके बाद आपका यहाँ पे आपको मोलरिटी निकालनी है। मोलरिटी निकालने के लिए आपको पता है यहाँ पे आपको एथेनॉल दे रखा है, उसके ग्राम मात्रा दे रखा है कि बेंजीन में कितना मिला है। फॉर्मूला लगाओगे आप सीधा सा, यानी कि आपके विलय के मोलों की संख्या अपॉन आपके विलायक का आयतन जो ग्राम में दे रखा है वो दे रखा है, उसके शॉर्ट आप भाग दोगे निकालो। वन टॉप गुणांक आपको पता है प्रेक्षित यानी कि सगुणित या आयनित होने से पूर्व की संख्या अपॉन उसके बाद की संख्या, सैद्धांतिक और प्रैक्टिकल दोनों के रेशियो ही है एक तरह से निकाल लोगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। यहाँ पर भी अट्ठारहवां क्वेश्चन का जो है प्रचक्रण क्वांटम संख्या एम सेवन के लिए आपको पता है यहाँ जेड का सेंस क्या है, कोबाल्ट और कोबाल्ट प्लस टू में क्या होगी, बार बार पूछा जा रहा है, यहाँ भी निकालोगे कोई इशू नहीं है। लेंथेनाइड सीरीज में उन दो तत्वों का नाम लिखिए जो प्लस फोर व प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था देते हैं। हमें पता है प्लस टू और प्लस फोर में, प्लस फोर में तो आपका सीरियम प्लस फोर, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है एक इलेक्ट्रॉन डी का भी चला जाता है, एफ का भी चला जाता है और एस का भी चला जाता है, जबकि यहाँ पे गैडोलिनियम और यूरोपियम वगैरह कई एग्जाम्पल हैं जो प्लस टू में भी देते हैं, ठीक है।
निम्नलिखित उपसे, देखो मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा यहाँ पे क्योंकि वीडियो फिर लेंदी हो जाता है ना, पूरा एक्सप्लेनेशन आपको क्लास में ही मिल पाएगा, ठीक है। निम्नलिखित उपसहसंयोजक यौगिकों में आईयूपीएसी नाम लिखिए, सिंपल सा है, आईयूपीएसी नाम ए का लिख दो आप, आईयूपीएसी ए में क्या हो जाएगा आपके पास, इसके केस में आपके पास एम एन आपका सेंट्रल मेटल एटम है और छः है तो सिक्स एक्वा आपका मैग्नीज, सिंपल लिखेंगे यहाँ पे कोई, क्योंकि पॉजिटिव साइन है लिगेंड के ऊपर, कॉम्प्लेक्स के ऊपर, तो आपका <coughs> सीधा सा ऑक्सीकरण अवस्था को आपको पता है मैग्नीज के बाद रोमन संख्या में टू लिखना होता है और बेका हो जाएगा आपका पोटेशियम ही होगा। कई बच्चे ट्राई पोटेशियम कर देते हैं, वो गलत बात है, पोटेशियम होगा, उसके बाद ट्राई होगा, ऑक्सिलेटो होगा और फेरेट होगा यहाँ पे, क्योंकि नेगेटिव लिगेंड है अपना और समन्वय मंडल के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ रहा है, तो potassium tri oxalato and ferrate, और यहाँ भी आपकी ऑक्सीकरण अवस्था थ्री है तो रोमन संख्या में थ्री लिखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद E D T A, E D T A में देखो ई डी टी ए के परमाणुओं की दाता परमाणुओं की संख्या पूछिए। ई डी टी ए में दो प्रकार के दाता परमाणु होते हैं, एक पाँच वाला भी होता है तो छः वाला भी होता है, एटसेट्रा। छः वाला जस्ट रहेगा ज़्यादातर, ठीक है। उसके बाद आपका बीसवां क्वेश्चन है ध्रुवण घूर्णन। ये ध्रुवण घूर्णन एल्किल हैलाइड है, ये कुछ मिसप्रिंटिंग हो रही है यहाँ पे। ध्रुवण घूर्णन एल्किल हैलाइडों अभिक्रिया विन्यास में प्रतिलोमन के साथ संपन्न होने वाले उदाहरणों को बताइए। तो यहाँ पे आपको बताना है ध्रुवण घूर्णन में एल्किल हैलाइड जैसे कि आपका सी एस थ्री या सी एल है, इसके केस में जो आपका प्रतिलोमन आपको पता है एस एन टू अभिक्रिया में देखने को मिलेगा, जो आपका रिवर्सिबल अटैक होता है। जब हम आपको पता है ध्रुवण घूर्णन में स्टीरियो में भी आपको ये चीज़ें समझाई थी, यहाँ पे आपको क्या सीन होता है, बैक साइड अटैक करता है, ऐसा लगता है जैसे कि आपका प्रोडक्ट निकल रहा है। यहाँ पे आपके पास एक स्टेट बनेगी जिसको हम ट्रांजिशन स्टेट भी बोलते हैं, तो यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट का निर्माण भी होता है, ठीक है। तो सिंपल सा है, इसमें कोई इशू नहीं है, समझाना था थोड़ा सा इसको एस एन टू को प्रोसेस को, ठीक है। उसके बाद अपन और क्वेश्चन देखते हैं, कुछ ऊपर हैं शायद, ठीक है। हाँ ये कुछ ऊपर क्वेश्चन भी हैं आपके पास। हाँ इसका जो हर्ट्ज नहीं है ये वुड्स अभिक्रिया है, और वुड्स अभिक्रिया बच्चा बच्चा जानता है गली का, वुड्स अभिक्रिया सबसे सिंपल अभिक्रिया है। वुड्स अभिक्रिया में क्या होने वाला है आपका, ठीक है। वुड्स अभिक्रिया आपकी <coughs> सबसे सिंपल अभिक्रिया होती है वुड्स अभिक्रिया। उसके बाद आपका ये भी है एक ए जी सी एन है, तो आपको पता है यहाँ पे प्रोडक्ट जो है आपका, प्रोडक्ट आपका यहाँ पे एन सी बनेगा, ध्यान रखना ए जी सी एन है इसलिए प्रोडक्ट क्या बनेगा एन सी। आपको पता है ये सहसंयोजक नेचर का कंपाउंड हो गया, तो यहाँ पे नाइट्रोजन का लोन पेयर ही आपके सबसे पहले इस कार्बोकैटायन के ऊपर अटैक कर लेगा और उसके बाद एन सी प्रोडक्ट बनाएगा, यानी कि आइसोसाइनाइड वाला प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्लोरोबेंजीन का द्विध्रुव आघूर्ण साइकिल हेक्सोक्लोराइड से क्यों होता है ये भी आपको पता होना चाहिए और बताया हुआ है। एच टी जैसे जैसे क्वेश्चन आया है। निम्न रासायनिक अभिक्रियाओं को पूर्ण करो, यहाँ भी कर सकते हो आप। देखो फिर से आपको वही रिएक्शन देखने को मिल गई है, है ना, आपको मिल गई होगी, है ना, रिएक्शन जो आपको याद करो ये कौन सी रिएक्शन है, ये वुड्स रिएक्शन ही आ गई है आपकी। कौन सी आ गई है, वुड्स रिएक्शन ही आ गई है। यहाँ पे आपका दो सोडियम लिया गया है और ये दोनों सोडियम यहाँ पे आपका C two H five bond C two H five यानी कि आपका ब्यूटेन बन जाएगा। यहाँ पे सीधा सा बात है, ब्यूटेन बन जाएगा, ठीक है।
अभी मैं थोड़ी देर पहले बात कर रहा था, ये वही रिएक्शन आ गई है, फिर से आपको बेनिफिट मिल गया। क्लोरोबेंजीन ये आपका, आपको तो फ्रीडल क्राफ्ट टाइप की रिएक्शन है, यहाँ पे सीधा सा क्लोरिनेशन होगा, यानी कि एल्किलीकरण ग्रुप हो जाएगा, सी एस थ्री ग्रुप जुड़ जाएगा यहाँ पे ऑर्थो या पैरा स्थिति के ऊपर, तो ये हमारा ये फ्रीडल क्राफ्ट वाली रिएक्शन है। उसके बाद आपका, हाँ यहाँ पे आपका जो फोजिन बन जाएगा, ये जो आपका <coughs> C O C L two product बनेगा, फोजिन बन जाता है। आपको पता है क्लोरोफॉर्म को ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन हो जाता है तो फोजिन बन जाता है, ठीक है। इसलिए इसमें इथाइल अल्कोहल मिलाया जाता है ताकि ये आपका डाइथाइल कार्बोनेट बन जाए और इस फोजिन पॉइजनस गैस को रोक पा ले, ठीक है। ये भी हमने कर चुका है। उसके बाद अगला जो रिएक्शन है आपकी प्रोक्साइड की प्रेजेंसी में है, तो हमें प्रोक्साइड में जानते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ नियम फॉलो होगा, तो एंटी मार्कोनिकॉफ फॉलो होगा तो आपका जो ब्रोमाइड है वो इसी कार्बन पे जुड़ जाएगा, एच कार्बन पे जुड़ जाएगा, कोई इशू नहीं, आगे जाके प्रोडक्ट बन जाएगा। फिर यहाँ पे ये जो भी है राइमन टीमान अभिक्रिया और कोल्बे अभिक्रिया, राइमन टीमान अभिक्रिया हमारी फेमस अभिक्रिया है, हमारी फिनोल और क्लोरोफॉर्म की फेमस अभिक्रिया है। जैसे कि आपको पता है यहाँ पे आपको फिनोल बनाना है, फिनोल के बाद आपका क्लोरोफॉर्म लेना है, क्लोरोफॉर्म के बाद आपको जलीय के ओ एच, थ्री के ओ एच या जो एन ओ एच जो भी लो, इसका प्रोडक्ट आपको पता है सैलिसिलिक एसिड बन जाता है और दो जल के अणु और दो के सी एल वगैरह निकल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई इशू नहीं होगा। उसके बाद आपका कोल्बे अभिक्रिया वही है, कोल्बे सी ओ टू पास करानी है और यहाँ पे सैलिसिलिक एसिड प्राप्त होता है, हमें पता है, ठीक है। यहाँ आपका सेकंड क्वेश्चन जो है इक्कीसवा का, मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड, यानी ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक प्रोपेन टू ओल अभिक्रिया बनाने की रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण लिखे, सिंपल सी बात है, लिख सकते हैं इसको भी। फिनोल से निम्न कैसे प्राप्त करेंगे, पिक्रिक अम्ल और सैलिसिलिक अम्ल। सैलिसिलिक अम्ल आपने अभी इस वाली रिएक्शन से भी प्राप्त किया है, अभी जस्ट थोड़ी देर पहले बताया मैंने। एंड पिक्रिक अम्ल आपको पता है, क्लोरोबेंजीन की अभिक्रिया करा देंगे, वहाँ पे आपको नाइट्रिक अम्ल का आधिक्य लेंगे और तीनों टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रो जो आपका बनता है two four one sorry two आपका टू के बाद में आपका फोर और फिर आपका सिक्स जो बनेगा वो आपका बन जाएगा आपके पास, उसका नाम हो जाएगा पिक्रिक एसिड का, ठीक है। सैलिसिलिक अम्ल भी हमारा इजी से बन जाता है। ये भी देखो तृतीयक ब्यूटिल अल्कोहल का आईयूपीएसी नाम, देखो कैसे कैसे सिंपल से क्वेश्चन आ रहे हैं। तृतीयक ब्यूटिल अल्कोहल का आईयूपीएसी नाम हमें पता होना चाहिए, तृतीयक ब्यूटिल अल्कोहल है क्या, जिसमें ये देखो चार कार्बन है, ये ओ एच है, तो आईयूपीएसी नाम लिखने बैठोगे तो आपको भी पता है यहाँ पे ये मिथाइल ग्रुप है और यहाँ पे ये टू पे ओ एच ग्रुप है, तो टू मिथाइल टू प्रोपेनॉल हो जाएगा इसका नाम, सिंपल सा नाम है, ऐसी कोई इश्यू नहीं है। एंड उसके बाद आपका निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रियाओं को पूर्ण करना है, ये भी आपको करा रखी है। यहाँ पे आपका क्यूनोल बन जाएगा, प्रोडक्ट में आप जाओगे तो आपका यहाँ पे क्विनोल बन जाएगा, ठीक है। ये वाला जो आपकी रिएक्शन है एच आई के केस में, ये भी बन जाएगी आपके पास, सिंपल सी रिएक्शन एच आई के केस में आपको पता है मैक्सिमम बॉन्ड टूटेगा। ये सारी रिएक्शन आपको लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो बाकी ये सारे क्वेश्चन हम क्लास में सॉल्यूशन में डालेंगे। ये तो फास्टली थोड़ा सा क्या है, फिर वीडियो थोड़ा सा लेंथी बन रहा है, इसलिए थोड़ा सा इसको अपने को यहीं रोकना पड़ेगा। और डाउट कोई भी जो भी फिर भी किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आंसर है कोई बता दिया है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना राय ज़रूर दे सकते हो। बाकी ये सॉल्यूशन भी पूरा यूट्यूब पे डाला हुआ है और फिलहाल आपको पता है कांजी सर आपको बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट डाल रहे हैं और काफ़ी अच्छी मेहनत भी कर रहे हैं और उनकी पढ़ाई में से खूब क्वेश्चन भी मिलते हैं, ठीक है। तो चलो ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं फिर अगले वीडियो के साथ कभी, ठीक है, थैंक यू सो मच।